दोस्तों नमस्कार, IRCTC एप्लीकेशन में अकाउंट कैसे बनाया जाता है इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं। IRCTC account बनाते समय बहुत ज़्यादा दोस्तों को प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, जैसे कभी मोबाइल नंबर एरर बता देता है, जब वो पासवर्ड यूज़र नेम सेट करते हैं वहाँ पे एरर बता देता है, ईमेल आईडी में एरर बता देता है, डेट ऑफ बर्थ में आपका सही रहने के बावजूद भी वहाँ पे गलत बता दिया जाता है। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपका 100% IRCTC में आपका अकाउंट बन जाएगा। आपको इस वीडियो को पूरा देखना है तभी आप समझ पाएंगे। IRCTC account बनाने के लिए आपके पास तीन चीज़ें होनी चाहिए, मोबाइल नंबर, उसके बाद ईमेल आईडी और आपका date of birth. Mobile number, email ID बिल्कुल भी फ्रेश होनी चाहिए, नया होना चाहिए, ताकि उस ईमेल आईडी से, उस मोबाइल नंबर से कोई भी IRCTC account बना नहीं हो। IRCTC में अकाउंट बनाने के लिए आप प्ले स्टोर पे आ जाएंगे और प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे आप सर्च करेंगे IRCTC। जैसे ही आप सर्च कर देंगे IRCTC rail connect application आ जाएगा। इस एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल कर लेंगे, इसके बाद ओपन कर लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको परमिशन दे देना है, अलाउ पे क्लिक करके। और परमिशन देने के बाद यहाँ पे आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस खुला जाएगा। तो नीचे हम देख सकते हैं होम पेज का ऑप्शन है, उसके बाद माई अकाउंट का ऑप्शन है। तो माई अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम और यहाँ पे पासवर्ड तभी आपको मिलेगा जब इस एप्लीकेशन में आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के लिए रजिस्टर यूज़र पे आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर कर देना है। तो मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद ईमेल आईडी यहाँ पे आप इंटर करेंगे। तो ईमेल आईडी बिल्कुल आपका नया होना चाहिए ताकि IRCTC में पहले इस ईमेल आईडी से कोई भी अकाउंट बना हुआ नहीं होना चाहिए। ईमेल आईडी देने के बाद यहाँ पे आपको यूज़र नेम इंटर कर देना है। तो चलिए हम यहाँ पे यूज़र नेम इंटर कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हम यूज़र नेम दे चुके हैं और यहाँ पे कभी-कभी यूज़र नेम आपका इनवैलिड भी बता दिया जाता है। जब यहाँ पे इस तरह से आपका बताया जाएगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यूज़र नेम ऑलरेडी रजिस्टर। तो ये जो यूज़र नेम आप दे रहे हैं ये पहले से ऑलरेडी रजिस्टर है, यानी कि किसी ने ले लिया है ये यूज़र नेम। तो आपको क्या करना पड़ेगा और यहाँ पे एक दो डिजिट आपको दे देना है। तो चलिए हम यहाँ पे और एक दो डिजिट यहाँ पे दे देते हैं, तो ये जो है सही हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको यह ध्यान में रखना है, जब भी आप यूज़र नेम बनाएं तो यूज़र नेम का शुरू का लेटर जो है वो कैपिटल में होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे आप स्मॉल में लिखेंगे, उसके बाद यहाँ पे पाँच से छः आप डिजिट दे देंगे तो आपका यूज़र नेम बन जाएगा। यूज़र नेम बनने के बाद यहाँ पे आप पासवर्ड पे क्लिक कर देंगे। जब भी आप लोग पासवर्ड बनाते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं हम इस तरह से पासवर्ड दिए तो ये इनवैलिड नहीं बता रहा है, बिल्कुल ये सही पासवर्ड है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ लोग करते क्या है, इस तरह से पासवर्ड बनाएंगे, जो कि यहाँ पे इनवैलिड बता दिया जाता है। तो जब भी आपको पासवर्ड बनाना है IRCTC account के लिए तो यहाँ पे देख सकते हैं आठ करेक्टर से लेके पंद्रह करेक्टर के बीच में आप पासवर्ड बना सकते हैं। पासवर्ड आपको कैसे बनाना है, जैसे कि देख सकते हैं स्पेशल करेक्टर में आपको देना है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल में भी आपको लेटर देना है, स्मॉल करेक्टर भी देना है। उसके बाद यहाँ पे न्यूमेरिकल डिजिट भी आपको देना है। आपको स्क्रीन पे दिखाया जा रहा है एग्जाम्पल, उस तरह से आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं। तो आपको IRCTC का पासवर्ड कैसे बनाना है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला लेटर जो है वो हम कैपिटल में रखे हैं, उसके बाद स्मॉल में रखे हैं, उसके बाद एक या दो डिजिट भी आप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक ही डिजिट का इस्तेमाल किया है। कम से कम आठ कैरेक्टर से ऊपर हो और पंद्रह कैरेक्टर के बीच में हो आपका पासवर्ड। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कोई आपको न्यूमेरिकल देना है, चाहे एट द रेट दे दीजिए, इसके बाद नहीं तो प्रतिशत का दे दीजिए, नहीं तो एंड का चिन्ह दीजिए, नहीं तो हच का दे दीजिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम प्रतिशत का यहाँ पे दे देते हैं। बाद इस पे क्लिक करेंगे तो यह पासवर्ड देखिए सही हो जाएगा। तो ये देखिए रेड से यहाँ पे जो बिल्कुल ब्लैक हो चुका है, इसका मतलब ये मेरा पासवर्ड सही है। उसके बाद वही पासवर्ड कन्फर्म वाले पर दे दीजिए जो आपने ऊपर सेलेक्ट किया है। अगर आप इस तरह से पासवर्ड बनाते हैं कभी भी आपको रेड नहीं आएगा, कभी भी इनवैलिड नहीं आएगा। तो जब भी आप पासवर्ड बनाएं तो पहला लेटर कैपिटल में, उसके बाद स्मॉल दीजिए, उसके बाद कोई डिजिट आप दे सकते हैं, उसके बाद कोई न्यूमेरिकल आप दे सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे अपना फर्स्ट नाम इंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ पे अपना मिडिल नाम इंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ पे लास्ट नाम इंटर करेंगे। अगर आपका मिडिल नाम नहीं है तो इसे छोड़ भी सकते हैं, फर्स्ट नाम और लास्ट नाम भी आप यहाँ पे इंटर कर देंगे। नाम इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ देना है। डेट ऑफ बर्थ में आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, का जो डेट ऑफ बर्थ है वो 18 साल से ऊपर होने चाहिए, 18 साल से नीचे रहेगा तो यहाँ पे काम नहीं करेगा। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे दे देते हैं। जो आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ दे रहे हैं उसका उम्र जो है 18 साल होना चाहिए, तभी यहाँ पे काम करेगा, नहीं तो आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ इनवैलिड बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे जब भी डेट ऑफ बर्थ दें 18 साल से ऊपर दें। इसके बाद अगर आप मेल हैं तो मेल पे क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल हैं तो फीमेल पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे मेल पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद नेशनैलिटी में आप इंडिया यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप यहाँ पे इंटर कर देंगे अपने कोई भी मन से। उसके बाद यहाँ पे आंसर दे देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे आंसर दे देते हैं। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऑक्यूपेशन यहाँ पे आपको दे देना है, जो भी आपका ऑक्यूपेशन है वो आप यहाँ पे दे देंगे। तो चलिए मैं स्टूडेंट यहाँ पे दे देता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको मैरिड स्टेटस देना है। अगर आप मैरिड है तो मैरिड पे क्लिक करेंगे, अनमैरिड है तो अनमैरिड पे आप क्लिक करेंगे। ये दोनों ऑप्शन छोड़ भी सकते हैं, ये ऑप्शनल है। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे, तभी ये आपका अगला पेज खुलेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको एक एड्रेस दे देना है, अपना एड्रेस, रेसिडेंशियल एड्रेस। तो यहाँ पे चलिए हम एड्रेस दे देते हैं। एड्रेस देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं copy residential address to office address, तो इस वाले बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना। इसके बाद ये दोनों ऑप्शनल है, स्ट्रीट और एरिया आप चाहे तो दे सकते हैं। सेलेक्ट कंट्री, और यहाँ पे इंडिया पे हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे पिन कोड आपसे पूछा जाएगा, तो चलिए हम यहाँ पे पिन कोड इंटर कर देते हैं। पिन कोड इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको सिटी सेलेक्ट कर देना है। सिटी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे स्टेट आ जाएगा। यहाँ पे आपको पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पे पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर इंटर कर देना है। बाद रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए select all image with car, यहाँ पे कार कहाँ कहाँ है तो यहाँ पे है। उसके बाद इस वाले ऑप्शन पे है तो यहाँ पे भी कार दिखाई दे रहा है। इसके बाद यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये वेरीफाई हो जाएगा। वेरीफाई होने के बाद रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन यूजर नेम यहाँ पे आपको दिखाया जा रहा है। उसके बाद रजिस्टर जो है सक्सेसफुली हो चुका है। Verify your mobile number and email ID, तो यहाँ पे वेरीफाई करना पड़ेगा। ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। यूजर नेम, उसके बाद यहाँ पे पासवर्ड इंटर कर देना है। तो आप कैप्चा देख रहे हैं इस वाले बॉक्स पे यहाँ पे इंटर कर देंगे। इसके बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे वेरीफाई अकाउंट करना है, तभी आपका सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन माना जाएगा। तो यहाँ पे आपको वेरीफाई अकाउंट करना पड़ेगा। ये जो आप मोबाइल नंबर देख रहे हैं इस मोबाइल नंबर पे यहाँ पे ओटीपी आ जाएगा। तो आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो आप ईमेल आईडी दिए हैं और सेंड ओटीपी पे जब आप क्लिक करेंगे तो ईमेल आईडी पे भी ओटीपी आ जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देते हैं। ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है मोबाइल नंबर का। तो ईमेल में जो ओटीपी गया होगा वो ओटीपी यहाँ पे इंटर कर दिए। उसके बाद यहाँ पे वेरीफाई यूजर पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन ओटीपी वेरिफिकेशन सक्सेसफुल। ओटीपी जो है ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर का दोनों का वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे यूजर नेम आपको इंटर कर देना है। इसके बाद पासवर्ड फिर से इंटर कर देना है। उसके बाद ये जो आप कैप्चा देख रहे हैं इस वाले बॉक्स पे आपको इंटर कर देना है। इसके बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इंटर पिन बना देना है चार अंक का। तो चलिए हम यहाँ पे चार अंक का इंटर पिन बना देते हैं। फिर से कंफर्मेशन के लिए वही आप पिन यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद ओके वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका IRCTC account सफलतापूर्वक यहाँ पे बन चुका है। तो जब भी यहाँ पे आप बैक करेंगे तो चलिए हम आपको दिखाते हैं IRCTC account open करके माई अकाउंट पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फोर डिजिट का जो मैं अभी एम पिन बनाया हूँ वो यहाँ पे इंटर कर देंगे। इसके बाद ये जो कैप्चा देख रहे हैं इस बॉक्स में इंटर कर देंगे। इसके बाद ये कैप्चा इस बॉक्स में इंटर करने के बाद लॉगिन वाले बटन पे क्लिक कर देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका IRCTC account जो है सफलतापूर्वक ओपन हो जाएगा। तो यहीं से आप जो है ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके तो आप यहाँ पे बुक ट्रेन टिकट पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहाँ पे आप ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है किस तरह से IRCTC में अकाउंट बनाया जाता है।
अगर इस वीडियो में आपको नॉलेज पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं ताकि हम आपके लिए इसी तरह का वीडियो बनाते रहेंगे।